देखिए, होता यह है कि हमारे सबके साथ ये होता है कि हम बड़ी रस्मी सी गुफ्तगू करते हैं कि अस्सलाम वालेकुम या हाय हेलो के बाद भाई कैसे हैं, मैं ठीक हूँ, आप कैसे हैं, मैं भी ठीक हूँ। लेकिन इसके ठीक होने के पीछे सब कुछ ठीक नहीं होता है, ये इंसान जानता है। तो सब कुछ ठीक होने के पीछे और कहने सुनने के बावजूद ना कहा जाना ना सुना जाना की जो कहानी है वो Ameeta Parsuram साहब अपनी शायरी में पेश करती हैं। मैं खैर मकदम करता हूँ उनका और आपसे गुजारिश करता हूँ। उर्दू सीखी इन्होंने, ये गोल्ड मेडलिस्ट हैं उर्दू एकेडमी की, जो उर्दू उर्दू सिखाई जाती है तो वहाँ इन्होंने गोल्ड मेडल हासिल किया था उर्दू पढ़ने पे। Ameeta Parsuram साहबा तशरीफ़ लाए, बहुत अच्छी सिंगर भी हैं और गाती हैं बहुत खूबसूरत। अच्छा, कंपोजिशन इनकी हैं बहुत सी जो दूसरे उन्होंने सिंगर्स ने गाई हैं, तो मुझे इन्हीं की आवाज़ लगी, वो पता नहीं किसने गाई है। तो बहरहाल बहुत ही अच्छी शख्सियत तशरीफ़ लाए।
जी यहाँ ठीक है, इतनी मेरी आवाज़ पहुँच रही है जी। आ, पहले तो मैं असलम साहब का जो शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ उसके लिए अल्फाज कम पड़ रहे हैं। मैं अभी अभी वसीम साहिबा से कह रही थी कि जितने भी मुशायरों में शिरकत की, जो जज्बा आज दिल में बन रहा है, हर एक को सुनकर जो माहौल इन्होंने यहाँ बनाया है वो पहले नहीं देखा। बहुत बहुत शुक्रिया। यहाँ बैठकर ऐसा लगता है कि हम वाकई अदब की खिदमत में हैं, अपनी खिदमत में नहीं हैं। बहुत बहुत शुक्रिया असलम साहब की आपकी इन बहुत अजीम, बहुत ही इम्पोर्टेंट काविशों में आपने मुझे शामिल किया। और असलम चिश्ती फ्रेंड सर्कल जो काम कर रहा है, मुझे लगता है वो आने वाले वक्त में हमारी शायरी, हमारी उर्दू ज़बान को कायम रखने की एक बुनियाद बनाता है, क्योंकि जो गिरावट हमारे कल्चर, हमारे लिटरेचर वगैरह में देखी जाती है, उसे बचाने का जो काम कुछ लोगों ने करना है, उनमें असलम चिश्ती साहब का नाम सर फहरिस्त है। बहुत बहुत शुक्रिया। और मैं समझती हूँ ये मेरी खुशबख्ती है कि मैं आज आप सबके दरमियान शामिल हूँ इस प्रोग्राम में और कुछ शेर सुनाऊँगी और उम्मीद है कि आप सबके दिल तक पहुँचेंगे। एक सदर मोहतरम साहब की इजाज़त हो तो एक शेर से शुरू करूँ, आपकी तवज्जो। <laughs>
वाह,
I think
वाह।
<laughs>
असल में रियाज भाई कहीं और से इजाज़त ले रहे थे। अरे जावेद नियाजी साहब ये दरवाज़ा खोल दो यार, गर्मी सी हो गई।
जो आप कर रहे थे उसके लिए तो हम सब गिल्टी हैं, हो जाता है।
नहीं उनको हटा देंगे थोड़ा।
इजाज़त हो तो एक शेर से शुरू कर दूँ। वो जो कहते हैं कि उनका नहीं दुश्मन कोई, वो जो कहते हैं कि उनका नहीं दुश्मन कोई, उनसे पूछे तो कोई आप खुदा हैं क्या हैं। वो जो कहते हैं कि उनका नहीं दुश्मन कोई, उनसे पूछे तो कोई आप खुदा हैं क्या हैं।
वाह वाह,
और अब एक मतला और दो शेर एक और ghazal से।
इरशाद।
ज़बां करके मुक़फ़्फ़ल तुम सदाएं चाहते हो।
आहा ज़बां करके मुखफ़्फ़ल तुम सदाएं चाहते हो।
शुक्रिया, बहुत शुक्रिया,
वाह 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 वाह
बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। अब बस ये हौसला अफजाई होती रहनी चाहिए।
वाह
बेहद शुक्रिया, बेहद शुक्रिया वसीम साहिबा, रहमान साहब।
वाह वाह वाह।
ज़बां करके मुक़फ़्फ़ल तुम सदाएं चाहते हो, सज़ा देते हो पहले फिर दुआएं चाहते हो।
आहा भाई वाह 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 वाह।
बहुत
क्या कहने, क्या कहने,
ज़बां करके मुक़फ़्फ़ल तुम सदाएं चाहते हो, सज़ा देते हो पहले फिर दुआएं चाहते हो। और बतौर ख़ास ये शेर दुनिया जहान की ख़वातीन के नाम, आप सबकी इजाज़त हो तो।
वाह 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 वाह,
<laughs> घुटन है, दर्द है, दिल में छुपी तन्हाइयाँ हैं। घुटन है, असलम साहब, घुटन है, दर्द है, दिल में छुपी तन्हाइयाँ हैं, सिसकती है मोहब्बत तुम अदाएं चाहते हो।
क्या कहने हैं।
बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया।
वाह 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 वाह,
घुटन है, दर्द है, दिल में छुपी तन्हाइयाँ हैं, सिसकती है मोहब्बत तुम अदाएं चाहते हो।
बहुत अच्छा है।
सुनो, खुदगर्जियों की कोई तो हो इंतहा ना। बहुत शुक्रिया साहब। सुनो, खुदगर्जियों की कोई तो हो इंतहा ना, जफा करके हम ही से तुम वफाएं चाहते हो।
वाह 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 वाह, वाह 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 वाह।
बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। सुनो खुद गर्जियों की कोई तो हो इंतहा ना, जफा करके हम ही से तुम वफाएं चाहते हो।
वाह।
जी बहुत बहुत शुक्रिया। और एक और ghazal से दो तीन अशार इजाज़त है।
वाह।
आज सच कहना हिमाकत होगी,
वाह।
आज सच कहना हिमाकत होगी और न कह पाना अजियत होगी।
आहा हाय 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 आहा। आज सच कहना, हाय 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 हाय। वाह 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 वाह।
बहुत शुक्रिया। आज सच कहना हिमाकत होगी, आप सब,
वाह। वाह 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 वाह।
आज सच कहना हिमाकत होगी और न कह पाना अजियत होगी।
अजियत होगी।
आज फिर फ़ोन उसका आया था, आज फिर फ़ोन उसका आया था, आज कोई अंदाज़ा लगाएं, आज नहीं नहीं, आज फिर कोई ज़रूरत होगी।
आज फिर कोई शिकायत होगी, ज़रूरत होगी।
<laughs>
आहा वाह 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 वाह।
आज फिर फ़ोन उसका आया था, आज फिर कोई ज़रूरत होगी। बहुत शुक्रिया। जो दिखाते हैं दिखावा समझो,
वाह,
जो दिखाते हैं दिखावा समझो, जो छुपाया वो हकीकत होगी। जो दिखाते हैं दिखावा समझो, जो छुपाया वो हकीकत होगी। आज सच कहना हिमाकत होगी और न कह पाना अजियत होगी।
क्या कहने,
मैं परवीन शाकिर साहिबा से हमने जब कॉलेज में भी पढ़ते थे उनको बहुत फॉलो किया और दिल में उनके लिए एहतराम है, उनकी हिम्मत की दाद देती हूँ मैं। उनसे मुतासिर होकर एक ghazal बड़ी मुद्दत पहले कही थी, इजाज़त दें तो उसके कुछ शेर सुनाऊँ।
वाह।
जी। मेरे जज्बात व ख़यालात तू समझा कब था,
वाह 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 वाह।
ख़वातीन की नज़र। बहुत शुक्रिया जनाब।
मेरे जज्बात और ख़यालात,
मेरे जज्बात व ख़यालात तू समझा कब था, हम सफ़र यूं तो रहा, रूह में उतरा कब था।
वाह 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 वाह
बहुत शुक्रिया। मेरे जज्बात व ख़यालात तू समझा कब था, हम सफ़र यूं तो रहा, रूह में उतरा कब था। खींच लाया तुझे एहसास तहफ़्फ़ुज़ मुझ तक,
वाह,
खींच लाया तुझे एहसास तहफ़्फ़ुज़ मुझ तक, हम सफ़र होने का तेरा भी इरादा कब था।
क्या कहने, वाह वाह
बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, बेहद शुक्रिया आपकी समाअत का बहुत बहुत शुक्रिया। और एक शेर है कि दो किनारों को मिलाया था फ़कत लहरों ने,
वाह, क्या कहने,
दो किनारों को मिलाया था फ़कत लहरों ने, हम अगर उसके ना थे वो भी हमारा कब था।
क्या कहने, वाह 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 वाह,
और उसने मेरी ही रफ़ाकत को बनाया मुल्ज़िम। आप सबकी नज़र बड़े पेशेंस से सुन रहे हैं आप।
वाह।
उसने मेरी ही रफ़ाकत को बनाया मुल्ज़िम, मैं अगर भीड़ में थी वो भी अकेला कब था।
वाह वाह वाह
बहुत शुक्रिया, बेहद शुक्रिया। उसने मेरी ही रफ़ाकत को बनाया मुल्ज़िम, मैं अगर भीड़ में थी वो भी अकेला कब था। और मक्ता पेश है कि वो तेरा अहद वफ़ा याद है अब तक मीता,
वाह।
वो तेरा अहद वफ़ा याद है अब तक मीता, भूल बैठी हूँ मोहब्बत का ज़माना कब था।
वाह वाह वाह,
भूल बैठी हूँ मोहब्बत का ज़माना कब था।
बहुत खूब बहुत खूब बहुत खूब बहुत खूब, वाह।
बहुत बहुत शुक्रिया जी। ओके जी, एक ghazal के दो तीन शेर। ये आरज़ू है कि अब कोई आरज़ू न रहे,
ये आरज़ू है कि अब कोई आरज़ू न रहे,
ये आरज़ू है कि अब कोई आरज़ू न रहे, किसी सफ़र किसी मंजिल की जुस्तजू न रहे।
वाह,
अजीब दिल है, अजीब दिल है, इसी दिल का अब तकाज़ा है।
बहुत खूब,
अजीब दिल है, इसी दिल का अब तकाज़ा है, किसी भी बज़्म में अब उसकी गुफ्तगू न रहे।
वाह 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 वाह
मज़ा तभी है, मोहब्बत करने वालों के नाम शेर, मज़ा तभी है मोहब्बत में डूब जाने का,
वाह, बहुत खूब,
मज़ा तभी है मोहब्बत में डूब जाने का, मैं डूब जाऊं तो ये हो कि तू भी तू न रहे।
वाह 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 वाह, बहुत खूब बहुत खूब,
बहुत शुक्रिया। मज़ा तभी है मोहब्बत में डूब जाने का, मैं डूब जाऊं तो ये हो कि तू भी तू न रहे।
वाह। वाह,
बताओ उनकी इबादत कबूल क्या होगी। शेर है कि बताओ उनकी इबादत कबूल क्या होगी, नमाज़ इश्क में जो लोग बावज़ू न रहे।
बताओ, हाय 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 हाय, वाह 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 वाह, नमाज इश्क में जो लोग बावज़ू न रहे, वाह वाह
बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। बताओ उनकी मोहब्बत को, उनकी इबादत कबूल क्या होगी, नमाज़ इश्क में जो लोग बावज़ू न रहे। और शेर है कि खुदा बना दिया उनको मेरी मोहब्बत ने।
वाह, खुदा बना दिया उनको मेरी मोहब्बत ने,
जी, खुदा बना दिया उनको मेरी मोहब्बत ने, हमेशा दिल में रहे और रूबरू न रहे।
हाय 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 हाय, वाह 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 वाह।
तो आ, दो शेर सुनाती हूँ और एक आ, थोड़े अलग मिजाज की ghazal है, इजाज़त हो तो दो शेर।
वाह।
वो झगड़े का बहाना चाहता है,
वो झगड़े का बहाना चाहता है।
वो झगड़े का बहाना चाहता है, मुझे फिर आजमाना चाहता है।
वाह।
वो झगड़े का बहाना चाहता है, मुझे फिर आजमाना चाहता है। वो ज़िद्दी है किसी बच्चे की सूरत,
वो ज़िद्दी है किसी बच्चे की सूरत।
वो ज़िद्दी है किसी बच्चे की सूरत, ठहरता है ना जाना चाहता है।
क्या कहने हैं।
बहुत शुक्रिया। और सब वालदैन की नज़र एक शेर, उनका जो एक कमिटमेंट होता है बच्चे के लिए, यहाँ सभी जानते हैं उसको, और हमारे देश में ख़ास तौर पर।
जी,
तो वो सी वो जिस वो, वो सी अब क्या क्या याद नहीं आ रहा, एक बहुत पुराना शेर है मेरा। वो जिसने हर कदम सीखा है हमसे।
वाह, वो जिसने हर कदम सीखा है हमसे,
सभी वालदैन की नज़र, उनकी शिद्दत जो बच्चे को पालने में लगती है, उसे दिल में रखते हुए उसकी नज़र, वो जिसने हर कदम सीखा है हमसे, वो अब हमको सिखाना चाहता है।
बेशक अरे हाय हाय, वाह वाह वाह।
और जाते जाते मैं और वक्त नहीं लूँगी, बहुत लोगों ने अभी कलाम पढ़ना है, बट आप लोगों का हौसला अफजाई जो हुई आप लोगों की जानिब से, और अपने हुक्मरानों के नाम दो शेर करना चाहती हूँ, आपकी इजाज़त हो तो।
वाह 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 जी, वाह जी,
हमारे आज़ाद देश के हुक्मरानों के नाम। मौसम भी वही, गर्म हवाएं भी उसी तौर,
वाह,
गर्म हवाएं भी उसी तौर, मौसम भी वही, गर्म हवाएं भी उसी तौर, है फ़र्क बस इतना कि सितमगर है कोई और।
वाह, बेशक।
बहुत शुक्रिया। मौसम भी वही, गर्म हवाएं भी उसी तौर, है फ़र्क बस इतना कि सितमगर है कोई और। और आखिरी शेर, सत्ता भी वही, जुल्म वही, वो ही सितम जौर। सत्ता भी वही, जुल्म वही, वो ही सितम जौर, मुफ, मुफलिस की भी है मांग वही और कोई और। मुफलिस की भी है मांग वही और कोई और, मौसम भी वही।
वाह, क्या कहने, और कोई और, वाह, बहुत खूब, बहुत शुक्रिया।
बहुत बहुत शुक्रिया आपकी समाअतों का और।